फ्रेंड्स, गर्मी का मौसम है और गर्मी के मौसम में ओ my God इतनी गर्मी है ना कि पानी और Sikanji, Masala Sikanji, गन्ने का रस, सब चीज़ें बहुत tasty लगती है। बस कुछ ठंडा होना चाहिए। तो आज हम जो रेसिपी बना रहे हैं वो ऐसी रेसिपी है जो इंस्टेंट बन जाती है और टेस्ट में क्या बताऊँ आपको, माइंड ब्लोइंग है। तो स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पर हमने ये जार ले लिया है और फटाफट से इंस्टेंट हम मसाला बनाएँगे। तो नमक, काला नमक, पिसा हुआ जीरा, काली मिर्ची और साथ ही में थोड़ा सा हींग डालेंगे। इससे टेस्ट बहुत ही शानदार आएगा। पर मैं टू स्पून शुगर पाउडर डाल रही हूँ। शुगर की क्वांटिटी को टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और साथ ही में फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ डाल रही हूँ और एकदम चिल्ड वाला पानी लेना है। यहाँ पर मैंने नींबू को पहले से ही कट कर लिया है, तो बस नींबू को हम निचोड़ लेते हैं और निचोड़ने के जस्ट बाद हम फ्रेश पानी डालेंगे, एकदम चिल्ड वाला पानी डालेंगे। अच्छा, कमेंट करके फटाफट से बताइए कि आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो, कौन सी कंट्री, कौन सी सिटी, प्लीज़ कमेंट करिए। और आपने कभी मसालेदार Sikanji पी है क्या? प्लीज़, समर सीज़न में तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि पानी की कमी को पूरी करती है और साथ ही में हेल्दी भी होती है। नींबू जितना ज़्यादा सेवन किया जाता है ना समर सीज़न में नींबू का, वो बहुत ही हेल्दी रहता है हमारी सेहत के लिए। तो यहाँ पर मैंने नींबू को अच्छे से निचोड़ लिया है और निचोड़ने के जस्ट बाद मैं जार के ढक्कन को क्लोज़ करके यहाँ पर पहले पानी डालूँगी और उसके बाद जार के ढक्कन को क्लोज़ करके एक बार ब्लेंड करूँगी। ब्लेंड करने से क्या है ना, जो Sikanji का टेस्ट है ना वो बहुत ही शानदार आता है। एक बार आप मेरे तरीके से बनाकर ट्राई कीजिएगा। ये जो मसालेदार Sikanji है ना उसके आप दीवाने हो जाएँगे और इसका जो टेस्ट है ना, ऐसा लग रहा था मैं गन्ने का रस तो नहीं पी रही हूँ। सबको मैंने जब सर्व किया ना तो बहुत tasty लग रहा था। तो जल्दी से मैंने इसे ब्लेंड किया और ब्लेंड करने के जस्ट बाद जो मिंट यानी पुदीने का फ्लेवर आया ना वो amazing था फ्रेंड्स। एकदम तरोताज़ा Sikanji भाई ऑफिस से आते ही अगर आपने हस्बैंड को पिला दी और थके थके बच्चों को अगर ये पिला दी ना तो फटाफट से वो इंजॉय करके पियेंगे। और ये जो मसालेदार Sikanji है ना और जो पुदीने का फ्लेवर है वो बहुत ही tasty लग रहा है इसमें। तो फटाफट से ट्राई कीजिएगा, समर सीज़न जाने से पहले ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। प्लीज़ कमेंट करिएगा, मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। See you soon with new recipes and bye.